केंद्रीय नेतृत्व का पूरा फोकस इन दिनों छत्तीसगढ़ की चुनावी रणनीति पर है, जिसके चलते पार्टी के शीर्ष नेता लगातार प्रदेश का दौरा कर रहे हैं। इसी को लेकर एक बार फिर अमित शाह छत्तीसगढ़ में हैं। इस दौरान कोर कमेटी की बैठक और सरायपाली में शाह की सभा भी होगी, जिसके बाद कयास लगाया जा रहा है कि बैठक के दौरान ही बीजेपी प्रत्याशियों के दूसरे लिस्ट पर चर्चा होगी और जल्द ही बीजेपी प्रत्याशियों की दूसरी लिस्ट भी जारी हो जाएगी। गृह मंत्री अमित शाह का सत्तर दिनों में चौथा छत्तीसगढ़ दौरा होगा। इससे पहले उन्होंने 22 जून को दुर्ग में एक बड़ी आम सभा को संबोधित किया था। इसके 12 दिन बाद 5 जुलाई और 22 जुलाई को वे रायपुर आए। अब करीब 40 दिन बाद फिर शाह आ रहे हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह 2 सितंबर को छत्तीसगढ़ की भूपेश बघेल सरकार के खिलाफ आरोप पत्र जारी करेंगे। आरोप पत्र को प्रेम प्रकाश पांडे और भाजपा के महामंत्री ओपी चौधरी के समिति के सदस्य की ओर से बनाया गया था। आरोप पत्र में बीजेपी ने राज्य की कांग्रेस सरकार के खिलाफ भ्रष्टाचार और वादा खिलाफी के साथ ही सरकार की विफलताओं के मुद्दों पर फोकस किया है। इन सबसे जुड़े विषयों को आरोप पत्र में शामिल किया गया है, जिसे अमित शाह की मौजूदगी में जारी किया जाएगा। तो आप अमित शाह के दौरे को लेकर क्या कहेंगे? क्या भाजपा के लिए संभावनाएं बढ़ेंगी या फिर अमित शाह के आरोप पत्र से कुछ खास फर्क नहीं पड़ेगा? अपनी राय भी जरूर comment करें। धन्यवाद।